चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद उसके बगल में जो बेल का आइकन है, प्लीज़ आप इसे ज़रूर प्रेस करें। साथ ही साथ आल पर प्रेस करें ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं NAMRATA bhadauria IndianYouTuber, और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आप भी परेशान हैं अपने घर के चूहों से, तो आज के इस नुस्खे से आप अपने घर के सारे चूहों को भगा सकते हैं घर के बाहर, और वो भी बिना मारे। भाई आप मार्केट से दवा लेके आएंगे, आप लोग सोचते हैं चलो मार्केट से दवा लेकर के रख दें तो चूहे मर जाएंगे, और मर जाएगा तो घर में बदबू आएगा। और बहुत से लोग सोचते हैं कि चूहे गणेश जी भगवान की सवारी होती है तो क्यों पाप ला दें, ऐसा हो जाता है ना कि क्यों भैया हमको पाप पड़ जाएगा, चूहों को मारेंगे। तो काफ़ी लोगों को यही होता है कि चूहों को बिना मारे ही घर से भगा दे, वो ज़्यादा बेस्ट तरीका है। तो आज मैं आपके लिए एक ऐसा ही रामबाण नुस्खा लेकर के आई हूँ। इस नुस्खे से आपके घर में एक भी चूहा नहीं बचेगा, सारे चूहे गायब हो जाएंगे, वो भी बिना मरे, एक भी चूहा मरेगा नहीं, घर के बाहर हो जाएंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों में शेयर कर देना, और चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो दोस्तों सबसे पहली सामग्री यहाँ पर हमें चाहिए चूहों के लिए, ये देखिए, ये है तंबाकू। ये कौन सा तंबाकू है? ये है गुटखा वाला तंबाकू, जो बहुत से भाई बहन गुटखा खाते हैं तो उसके साथ में ये तंबाकू मिलता है। तो आप ये पाउच ले लें। तो यहाँ पे मैं करीबन दो पाउच लूँगी तंबाकू के, क्योंकि इसमें थोड़ा सा कम निकला है इसलिए मैं तो दो पाउच लूँगी। यहाँ पे मैंने एक पाउच डाल दिया है। अब यहाँ पे मैं करीबन देखिए देखिए थोड़ा सा कम लग रहा है मुझे, तो इसलिए मैं यहाँ पे दो पैक तंबाकू के डाल दूँगी। तो इसमें इस तरीके से इसमें पैक हमने डाल दिया है। अब इससे मैं सब पूरा बताऊंगी, आप वीडियो पूरा देखना। अब इसमें हम डालेंगे क्या, ये हो गया जो तंबाकू है, ये हो गया चूहों को नशे में करने के लिए। अब आप सोचेंगे कि चूहे तंबाकू तरफ क्यों आएंगे। अब ये हो गया जो ये आप देख रहे हैं, ये चम्मच से मैं डाल रही हूँ देसी घी, जो खाने वाला घी होता है, देसी घी रोटी में चुपड़ के खाते हैं वो वाला घी। ये देसी घी हम डालेंगे करीबन दो चम्मच। इससे इसकी खुशबू चूहों को इतनी पसंद होती है कि वो दौड़े चले आते हैं खाने के लिए। अब इसमें हो गया तंबाकू हो गया दो पाउच, और अब इसमें मैंने दो चम्मच डाल दिया है देसी घी। और अब इसके बाद में इसको हम कर लेंगे अच्छे से मिक्स। अब इसके बाद में हमें इसमें डालना है दोस्तों बेसन। तो बेसन आप इसमें कितना डालेंगे, दो चम्मच। दो चम्मच आप बेसन डालिए। और दोस्तों अगर आपने इस नुस्खे को कर लिया तो आपको दोबारा करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। चूहे आपके घर से ऐसे गायब हो जाएंगे जैसे कि आपके घर में एक भी चूहा ना हो। तो यहाँ पे दो चम्मच हो गया बेसन। और अब इसके बाद में हम इसमें डालेंगे वो अति इम्पोर्टेंट चीज़ लाल मिर्ची पाउडर। अब दोस्तों तंबाकू हो गया नशे के लिए, यानी चूहों को नशे में करने के लिए। अब ये लाल मिर्ची पाउडर हो गया है, जब ये चूहे खाएंगे तो लाल मिर्ची पाउडर से चूहों के पेट में जलन होगी और जलन होगी तो वो पानी के लिए भागेंगे। तो इस जगह पे आपको करना क्या है, इसको आप अच्छे से मिक्स करिए। मैं आपको बताती हूँ, वीडियो आप पूरा देखिएगा, इसके बिल्कुल ना करें, अदरवाइज़ आप समझ नहीं पाएंगे। तो इसको आप अच्छे से मिक्स कर लें ताकि ये अच्छे से आटे में घी मिक्स हो जाए। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा बिल्कुल पानी डालेंगे और इसको हम इस तरीके से इसको आटे को गूंद लेंगे। तो ये देखिए आटा बिल्कुल इस तरीके से आपको तैयार करना है, ना ज़्यादा टाइट और ना ज़्यादा सॉफ्ट। दोस्तों बेसन हमने यहाँ पे इसलिए यूज किया है क्योंकि ये बेसन का आप बनाएं तो आटा जब आप गूंदेंगे तो ये काफ़ी खुश्क होता है और इसमें जो मैंने जो घी डाल दिया है इससे एक तो चूहे आएंगे, उनकी खुशबू से चूहे आटे की तरफ भागेंगे खाने के लिए, और दूसरा इससे आटा भी आपका टाइट नहीं होगा, इससे खुश्क आटा आटा तैयार होगा। तो चलिए आगे मैं बताती हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे आटा आ, मैंने अच्छे से गूंद के तैयार कर लिया है, ये देखिए। अब इसके बाद में आपको करना क्या है, अब बाउल में आप फिर से एक चम्मच आप डाल दीजिए घी। आप सोच रहे होंगे कि इतना महंगा घी क्यों बर्बाद करें, लेकिन दोस्तों आप लोग मार्केट से दवाई भी लेकर के आएँ तो उससे भी प्रॉब्लम है ना। घर में छोटे छोटे बच्चे होते हैं, कोई मुंह में खा ले कुछ है, कोई बहुत सारी प्रॉब्लम हो जाती हैं। तो अब आप क्या करें, इस तरीके से घी डाल करके इस आटे को आप फिर से इस घी में लगा लीजिए, यानी कि इस घी को आटे में लगा लीजिए इस तरीके से, ताकि इसमें और अच्छे से स्मेल आने लगे, यानी कि घी की खुशबू आने लगे। अब आप क्या करें, आप इस तरीके से इस आटे को ले करके आप इस तरीके से करिएगा और इसकी बना लीजिए गोलियां। दोस्तों प्रॉब्लम ये हो जाती है कि चूहे घर में होते हैं तो इतनी महंगे महंगे सामान हर किसी के घर में होते हैं और महंगे महंगे सामानों को ऐसे काट जाते हैं कि इतना कष्ट होता है सामान को देख करके कि बताओ इतना महंगा सामान और चूहे काट गए। तो दोस्तों आप ये नुस्खा आप आजमा लें, इसमें कोई ज़्यादा खर्चा नहीं है। सामान इतना महंगा कट जाता है, महंगे महंगे कपड़े काट जाते हैं, महंगे महंगे साड़ियाँ ख़राब कर जाते हैं, काट जाते हैं। तो आप बताइए वो महंगा है कि ये महंगा है? तो आप इस तरीके से इन गोलियों को तैयार करिएगा। गोलियों को तैयार करने के बाद में आप क्या करें, इन गोलियों को आप किचन में डाल दें, फ्रिज के पीछे डाल दें, अलमारी के पीछे डाल दें, जैसे अलमारी होती है सेफ वगैरह उसके पीछे डाल दें। आपको ये इतना तो पता ही रहता कि किस एरिया में चूहे ज़्यादा आते हैं, तो आप इस तरीके से पूरे घर में एक एक गोली डाल दें आप। दोस्तों जैसे ही ये गोलियां आप डालेंगे अपने पूरे घर में एक एक कमरे में, तो आप खुद देखेंगे चूहे इसकी खुशबू से, जो इसमें घी पड़ा है इसकी खुशबू की तरफ खिंचे चले हो आएंगे, आकर्षित हो जाएंगे इसकी घी की खुशबू से, तो इसको खाने के लिए वो दौड़े चले आएंगे। फिर इस गोलियों को जब वो खाएंगे तो पहली बात तो उनको नशा आएगा, और दूसरा इसमें जो मिर्च पड़ी है तंबाकू से तो नशा आएगा, और उसके बाद जो इसमें लाल मिर्ची पाउडर है उससे उनके पेट में होगी जलन।
अब आपको करना क्या है, आप अपने जो बाथरूम के दरवाजे वगैरह है उनको आप बंद कर दें और पानी कहीं मतलब पानी की व्यवस्था नहीं होनी चाहिए। पानी आप पानी आप ढक करके रखें और बाथरूम आप अपना बंद करके रखें दरवाज़ा। बस आपको करना क्या है, कोई खिड़की या फिर दरवाज़ा खुला छोड़ दें बाहर के लिए, जो बाहर की खिड़की हो दरवाज़ा हो, ताकि ये चूहे बाहर भाग सकें। जब इन चूहों को आपके घर में पानी नहीं मिलेगा तो ये चूहे पानी की वजह से ये बाहर भागेंगे, तो दोस्तों आपके घर से सारे चूहे गायब हो जाएंगे। बस आप इस नुस्खे को ट्राई करना, फिर आप देखना इसका कमाल। आपके घर में ना तो चूहे मरेंगे ना कुछ, मरेंगे तो एक भी नहीं, बस घर से भाग जाएंगे, तो आपको पाप भी नहीं पड़ेगा और चूहों से छुटकारा भी मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों में और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलती हूँ वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।